हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं योगेश कुमार। स्वागत है आपका Bundelkhand M Education में। दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और आपका अध्ययन बढ़िया तरीके से चल रहा होगा और हम आपकी सहायता कर पा रहे होंगे अध्ययन करने में। तो दोस्तों, ये हिस्ट्री से संबंधित टॉप थर्टी का वीडियो है और ये पार्ट छब्बीस है। आज की वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं टॉप थर्टी क्वेश्चन की। तो आइए टाइम ना बर्बाद करते हुए शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हरिकेली की रचना किसने की थी? ऑप्शन है A Vasudev, B Ajayraj, C Kapildev, D Visaldev. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हरिकेली नामक नाटक की रचना चौहान वंश के शासक बीसलदेव ने की थी। क्वेश्चन नंबर दो है, विग्रहराज चतुर्थ ने कब से कब तक शासन किया था? ऑप्शन है ए ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी, बी ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ चौसठ ईस्वी, सी ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ पैंसठ ईस्वी, डी ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ अड़सठ ईस्वी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विग्रहराज चतुर्थ ने ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी के मध्य में शासन किया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, सोमदेव किस शासक के राजकवि थे? ऑप्शन है ए वासुदेव, बी विग्रहराज चतुर्थ, सी पृथ्वीराज तृतीय, डी अजयराज। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number B, Somdev Vigraharaj चतुर्थ के राजकवि थे। क्वेश्चन नंबर चार है, ललित विग्रहराज किसने लिखा था? ऑप्शन है A Chanakya, B Vishnu Sharma, C Somdev, D Vishnugupta. तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number C, Lalit Vigraharaj नामक नाटक विग्रहराज चतुर्थ के राजकवि सोमदेव ने लिखा था। क्वेश्चन नंबर पांच है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद से पहले क्या था? ऑप्शन है ए भवन था, बी मंदिर था, सी आश्रम था या डी विद्यालय था। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद बनने से पहले विग्रहराज चतुर्थ द्वारा निर्मित एक संस्कृत विद्यालय था। क्वेश्चन नंबर छह, चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है ए पृथ्वीराज तृतीय, बी पृथ्वीराज द्वितीय, सी अजय राज, डी विसलदेव। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चौहान का वंश का अंतिम शासक पृथ्वीराज तृतीय को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सात है, चंदरवरदाई किसके राजकवि थे? ऑप्शन है ए बीसलदेव, बी पृथ्वीराज तृतीय, सी अजय राज या डी दंती दुर्ग। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंदरवरदाई पृथ्वीराज तृतीय के राजकवि थे। क्वेश्चन नंबर आठ है, चंदरवरदाई ने किस ग्रंथ की रचना की थी? ऑप्शन है ए अष्टाध्यायी, बी अर्थशास्त्र, सी पृथ्वीराज रासो या डी रामायण। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चंद्रवरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक ग्रंथ की रचना की थी जो पृथ्वीराज चौहान को समर्पित है। क्वेश्चन नंबर नौ है, रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर किसने बनवाया था? ऑप्शन है ए कीर्तिवर्मन ने, बी दंती दुर्ग ने, सी अजय राज ने या डी पृथ्वीराज तृतीय ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चौहान वंश के शासक पृथ्वीराज तृतीय ने रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर बनवाया था। क्वेश्चन नंबर दस है, तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई थी? ऑप्शन है ए पृथ्वीराज तृतीय की, बी पृथ्वीराज द्वितीय की, सी मोहम्मद गौरी की या डी बाबर की। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय ने मोहम्मद गौरी को हराकर विजय प्राप्त की थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसकी विजय हुई थी? ऑप्शन है ए ऐबक की, बी मोहम्मद गौरी की, सी बख्तियार खिलजी की या डी महमूद गजनवी की। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गौरी ने चौहान वंश के शासक पृथ्वीराज तृतीय को ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में बुरी तरह पराजित करके विजय प्राप्त की थी। क्वेश्चन नंबर बारह है, वाकाटक वंश की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है ए दो सौ चौंतीस ईस्वी में, बी दो सौ चालीस ईस्वी में, सी दो सौ पचपन ईस्वी में या डी दो सौ पैंतालीस ईस्वी में। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वाकाटक वंश की स्थापना दो सौ पचपन ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, वाकाटक वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन है ए प्रवरसेन, बी रुद्रसेन, सी पृथ्वीसेन या डी विंध्यशक्ति। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वाकाटक राजवंश की स्थापना विंध्यशक्ति ने दो सौ पचपन ईस्वी में की थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सम्राट की उपाधि किसने धारण की थी? ऑप्शन है ए प्रवरसेन ने, बी विंध्यशक्ति ने, सी कीर्तिवर्मन ने या डी अपराजित वर्मन ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाकाटक राजवंश के शासक प्रवरसेन ने सम्राट की उपाधि धारण की थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस शासक के बाद वाकाटक वंश दो भागों में विभाजित हो गया था? ऑप्शन है ए रुद्रसेन, बी प्रवरसेन प्रथम या सी सर्वसेन या डी मिहिरसेन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रवरसेन प्रथम के बाद वाकाटक वंश दो भागों में विभाजित हो गया था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, वाकाटक वंश की दोनों शाखाओं का नाम क्या था? ऑप्शन है ए प्रधान बासीन, बी सिया सुन्नी, सी हीनयान महायान, डी श्वेतांबर दिगंबर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रवरसेन के बाद वाकाटक वंश दो शाखाओं प्रधान बासीन में विभाजित हो गया था।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सत्रह है, प्रभावती का विवाह किसके साथ हुआ था? ऑप्शन है ए प्रवरसेन, बी रुद्रसेन द्वितीय, सी सर्वसेन या डी अजय राज। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रभावती का विवाह वाकाटक वंश के राजा रुद्रसेन द्वितीय के साथ हुआ था। क्वेश्चन नंबर अठारह है, रुद्रसेन द्वितीय का पुत्र कौन था? ऑप्शन है A Harisen, B Vijaysen, C A व बी दोनों या डी दामोदर सेन। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वाकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय के दो पुत्र थे, हरिसेन और विजयसेन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वाकाटक वंश की प्रधान शाखा का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है A Kumar Sen, B Bisaldev, C Pravarsen या डी पृथ्वीसेन द्वितीय। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वाकाटक वंश की प्रधान शाखा का अंतिम शासक पृथ्वीसेन द्वितीय था। क्वेश्चन नंबर बीस है, वाकाटक वंश की बासीन शाखा की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है ए तीन सौ तीस ईस्वी, बी दो सौ तीस ईस्वी या सी चार सौ तीस ईस्वी या डी तीन सौ बत्तीस ईस्वी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाकाटक वंश की बासीन शाखा की स्थापना तीन सौ तीस ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, वाकाटक वंश की बासीन शाखा का संस्थापक कौन था? ऑप्शन है A Sursen, B Sarvasen, C Pravarsen या डी हरिसेन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाकाटक वंश की बासीन शाखा का संस्थापक सर्वसेन था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, वाकाटक वंश की बासीन शाखा का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन है ए प्रवरसेन प्रथम, बी पृथ्वीसेन, सी हरिसेन, डी सूरसेन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी, वाकाटक वंश की बासीन शाखा का अंतिम शासक हरिसेन था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, प्रवरसेन द्वितीय ने किस काव्य की रचना की थी? ऑप्शन है A Harivijay, B Ratnavali, C Harshacharita या डी सेतुबंधु। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वाकाटक वंश के शासक प्रवरसेन द्वितीय ने काव्य ग्रंथ सेतुबंध की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हरिविजय नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? ऑप्शन है ए सर्वसेन ने, बी सूर्यसेन ने, सी हरिसेन ने या डी पृथ्वीसेन ने। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाकाटक वंश के शासक सर्वसेन ने प्राकृत भाषा में हरिविजय नामक ग्रंथ की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वाकाटक वंश के दरबार में कौन सी शैली का पूर्ण विकास हुआ था?
ऑप्शन है ए भामे, बी वैदर्भी शैली, सी वामन, डी भट्टो भट्ट। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाकाटक वंश के दरबार में वैदर्भी शैली का पूर्ण विकास हुआ था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, मेघदूत के रचयिता कौन थे? ऑप्शन है ए हर्ष, बी बाणभट्ट, सी कालिदास या डी हरिसेन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मेघदूत की रचना कालिदास के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, व्याघ्रदेव ने कौन से मंदिर का निर्माण करवाया था? ऑप्शन है ए शिव मंदिर, बी विष्णु मंदिर, सी गणेश मंदिर या डी नचना मंदिर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वाकाटक वंश के शासक पृथ्वी सेन द्वितीय के सामंत व्याघ्रदेव ने नचना मंदिर का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, किस वंश के बाद वाकाटक वंश का उदय हुआ था? ऑप्शन है ए सातवाहन वंश, बी गुप्त वंश, सी मौर्य वंश या डी शुंग वंश। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सातवाहन वंश के बाद वाकाटक वंश का उदय हुआ था। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, वाकाटक वंश का उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन है ए विष्णु पुराण, बी अजंता तथा वायु पुराण, सी एलोरा तथा वायु पुराण, डी भागवत पुराण। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाकाटक वंश का उल्लेख अजंता तथा वायु पुराण में मिलता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, वाकाटक वंश ने मध्य भारत पर कितने वर्षों तक शासन किया था? ऑप्शन है ए चार सौ वर्ष, बी तीन सौ वर्ष, सी दो सौ वर्ष या डी ढाई सौ वर्ष। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वाकाटक वंश ने मध्य भारत पर लगभग दो सौ वर्षों तक शासन किया था। तो दोस्तों ये थे हिस्ट्री से संबंधित टॉप थर्टी क्वेश्चन। आपको पसंद आए होंगे, आपने कुछ नया सीखा भी होगा। तो आप लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट करके आप कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।